नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। नया साल आप सबको बहुत मुबारक हो। यह साल उम्मीदों भरा हो, उमंग भरा हो और निश्चित तौर पर प्रेम और सौहार्द से भरा हो, यह हमारी कामना है। नए साल पर नई दिशाएं, नए मकसद, नए लक्ष्य, यह सब हमारे आपके सपनों का हिस्सा है। लेकिन दुख की बात है कि जब नया साल शुरू हुआ, दो घटनाएं ऐसी हुई जिसकी परछाई पूरे साल भर हमारे आपके जीवन पर, लोकतंत्र पर, समाज पर पड़ती रहेगी। जिस तरह से vaishno devi में पचास हज़ार के करीब श्रद्धालु पहुंचे, वहां भगदड़ मची, लोगों ने अपनी जानें गंवाई और कहीं से भी किसी की कोई जवाबदेही, जिम्मेदारी नहीं तय की गई, वह बहुत चिंतनीय है, बहुत दुख की बात है। और ख़ास तौर से तब जब हमें दिखाई दे रहा था कि दिसंबर के अंत में क्रिसमस से लेके नए साल तक तमाम आयोजनों पर रोक लगाई गई, बड़े आयोजन नहीं होने दिए गए, पुलिस हर जगह मुस्तैद थी। ऐसे में आखिर कौन लोग थे जिन्होंने इतनी बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं को vaishno devi में प्रवेश होने दिया और कहीं से भी कोई उनकी जान माल की सुरक्षा नहीं की गई? यह गंभीर चिंता का विषय है। इसी के साथ-साथ नया साल भारतीय महिलाओं के लिए बहुत खौफनाक तस्वीरें लेकर आया। जिस तरह से हमने देखा कि बुल्ली बाई नाम का एक प्लेटफॉर्म जो गीट हब पर बनाया गया था, उसमें हमारी आपकी तमाम संगी साथियों को सौ से अधिक उनकी संख्या है, उनकी खरीद फरोख्त खुलेआम करने वाले बिल्कुल उन्मादी विकृत मानसिकता के लोग तैनात थे, वे कर रहे थे। उसने बताया कि पिछले साल का जो खौफ है, पिछले साल की जो पूरी विकृत मानसिकता है, वह 2022 में भी उसी तरह से हमारे आपके जीवन को, हमारे आपके लोकतंत्र को, हमारे आपके मुल्क को प्रभावित करने की कोशिश कर रही है। यह साजिश है। जिस तरह से बुल्ली बाई प्लेटफॉर्म के ज़रिए बुल्ली बाई नाम से एक पूरा का पूरा खरीद फरोख्त का पूरी की एक मंडी तैयार की गई, जिसमें उन तमाम मुस्लिम महिलाओं को, जिसमें दिल्ली हाई कोर्ट के एक जज की जो वाइफ हैं, वहाँ से लेकर तमाम जो नामचीन महिलाएं हैं या जिन्होंने अपनी लेखनी से, अपनी पत्रकारिता से, अपने सामाजिक कार्य से, अपने राजनीतिक कार्य से एक निर्भीक महिला का पूरा का पूरा इमेज तैयार किया, उन सबको एक एक करके निशाने पे लिया गया। और यहाँ आप पाएंगे कि उम्र से कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें पैंसठ साल की महिला से लेकर जो युवा पत्रकार हैं उन सबको एक साथ खरीद फरोख्त के लिए इस प्लेटफॉर्म पर उतारा गया और पूरा का पूरा जो एक वहशियाना माहौल था वह पेश करने की कोशिश पहली जनवरी को ही की गई। मुझे खुशी इस बात की है और मुझे लगता है हम सबको खुशी इस बात की है कि यह जो विकृत बलात्कारी सोच है इसका मुंहतोड़ जवाब तमाम महिलाओं ने दिया। दिल्ली की पत्रकार हों, मुंबई के लोग हों, हर जगह लोगों ने इसके खिलाफ पूरी निर्भीकता, पूरी बोल्डनेस से हस्तक्षेप किया। खुद वे गई पुलिस के पास और उन्होंने वहाँ पर अपनी एफआईआर दर्ज करवाई। हम यहाँ पे आपको याद दिलाएंगे कि ठीक इसी तरह की घिनौनी साजिश भारतीय महिलाओं के खिलाफ जुलाई में भी हुई थी, sullideals के नाम पर। वहाँ पर भी यही नज़ारा था। इसी तरह से तमाम महिलाओं की फ़ोटो लेकर, तमाम मुस्लिम महिलाओं की फ़ोटो लेकर खरीद फरोख्त और अश्लील फब्तियाँ कसी जा रही थीं। और शर्मनाक यह है कि न उस समय कोई कार्रवाई हुई थी और न इस समय कोई ठोस कार्रवाई करती पुलिस दिखाई दे रही है। हालांकि मुंबई पुलिस ने हस्तक्षेप करते हुए बेंगलोर के एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। मैं यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिखा रही हूँ कि किस तरह से जो नौजवान महिलाएं हैं उन्होंने इसका माकूल जवाब दिया। इस बारे में हमने बात की युवा सामाजिक कार्यकर्ता सना सुल्तान से भी कि वह किस तरह से देखती हैं इस पूरे घटनाक्रम को।
साल की शुरुआत में ही सौ से ज़्यादा महिलाओं को टारगेट किया जा रहा है। ये महिलाएं कहीं ना कहीं किसी मुकाम पर अपनी बंदिशें तोड़ कर पहुंची हैं। अब इन इन महिलाओं को टारगेट किया जा रहा है। ये मुस्लिम महिलाओं को ही नहीं, देश की हर एक महिलाओं को टारगेट करने किया जा रहा है। मैं चाहती हूँ जो सरकार इस इस पर चुप्पी साधे हुए है, इसके सामने, इसके ख़िलाफ़ आगे आए। ये जो महिलाओं की मंडी लगाने की कोशिश की जा रही है, उन लोगों के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई करे।
लोकतंत्र पर हमला चहुतरफा है। यह 2021 या उससे पहले से हम लगातार आपके साथ साझा करते आ रहे हैं। इसी क्रम में हमें दिखाई दे रहा है कि जब से उत्तर प्रदेश चुनाव की तैयारी शुरू हुई है, हमारे आपके अखबार बिल्कुल विज्ञापनों से रंगे हुए हैं। यह विज्ञापन नफरत से भरे विज्ञापन हैं।
एक समाज के खिलाफ, एक समुदाय के खिलाफ, मुस्लिम समाज के खिलाफ भीषण रूप से नफरत फैलाने वाले विज्ञापनों की भरमार है। अखबार अंग्रेजी का हो, हिंदी का हो, किसी भी भाषा का हो, यह विज्ञापन हर जगह जा रहे हैं। बड़ी हैरानी होती है इन विज्ञापनों को देखकर। यह विज्ञापन सरकारी खर्चे से आ रहे हैं, किसी पॉलिटिकल पार्टी के विज्ञापन नहीं हैं। लेकिन आप ध्यान से देखिए कि इन विज्ञापनों में दूसरी राजनीतिक पार्टी, समाजवादी पार्टी को निशाने पर लेते हैं, मुसलमानों को निशाने पर लेते हैं। इसके अलावा बाकी अपनी योजनाओं की घोषणा तो होती ही होती है। लेकिन इसके साथ-साथ जो सबसे बड़ी चिंता की बात है कि हमें दिखाई दे रहा है कि विज्ञापन से जुड़ती ही बिल्कुल हूबहू वही भाषा में खबरें हैं जो लीड बनी हुई हैं। इस पूरे प्रकरण पर बहुत ही पैनी निगाह के साथ वरिष्ठ पत्रकार एजाज़ अशरफ ने एक लेख लिखा। उस लेख के संदर्भ में हमने उनसे बातचीत की। आइए इस लेख के कुछ हिस्से देखते हैं और एजाज़ किस तरह से इन दोनों चीज़ों को जोड़कर हमारे सामने रख रहे हैं और बता रहे हैं कि जो अवधारणा बनाने की इंडस्ट्री के तौर पर हमारा media खड़ा हुआ है, वह आखिर कितना बड़ा खतरा हमारी आपकी सोच के लिए, हमारे आपके इंडिपेंडेंट चुनाव के लिए पेश कर रहा है।
जी।
मैं आपसे ये जानना चाहती थी कि जो अभी आपने जिस तरह से media के बारे में लिखा है और ख़ास तौर से तीन अखबारों को आपने आ, उनका ज़िक्र किया है आ, उस पर मुझे लगता है बात करनी इसलिए भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो माहौल दिखाई दे रहा है ख़ास तौर से उत्तर प्रदेश चुनाव का और उसमें जो अखबार हैं जो media घराने हैं वो एक ही तरह के विज्ञापनों से एक ही तरह की खबरों से भरे हुए हैं।
हाँ जी। हाँ। जी।
खबर और विज्ञापन में कोई अंतर नहीं दिखाई दे रहा है।
जी।
ये आपको क्या लगता है कि नई परिघटना है इट्स अ न्यू डेवलपमेंट कैसे आप देखते हैं?
देखिए न्यू डेवलपमेंट एक तरीके से तो media का जो बेसिस है इट्स बेस्ड ऑन कि रेवेन्यू जनरेट करना। तो रेवेन्यू तो जनरेट इधर सर्कुलेशन से होता है जो कॉस्ट कवर नहीं करता और एक होता है एड। बट ये जो पॉलिटिकल एड्स का जो सिलसिला it's definitely a form of paid news कि आप आप एक के बाद एक लोगों को एड दे रहे हैं और उसके बाद जो स्टोरीज की जा रही हैं वो पेज वन पर रहती हैं और उस स्टोरी का कोई मतलब हम सारे सब लोग काफ़ी दिन journalism में रहते हैं, रह चुके हैं और हमें मालूम है कि कौन स्टोरी पेज वन डिजर्व का होता है और कौन नहीं होता है। तो कोई तरीके से इसको पेज वन पर भी डाला जाता है। तो ये हुआ कि आप जब पेपर देखते हैं तो पहला पेज आपको एड दिखता है, दूसरे दिन आप जब खोलते हैं तो देखते हैं कि लीड हेडलाइन bjp की है या जो मतलब एड दे रहा है, जो उनकी सरकार वहाँ पर है तो इसलिए वो एड दे रहे हैं। तो definitely it's a new trend और वो एक बार या दो बार नहीं, एवरी डे फिर उसको लिंक किया जाता है एक्टिविटी से कि आज हम, जैसे आज हमने एड निकाला, उसमें मैंने बोला कि आज ये इनका इनका ये प्रोग्राम है, दूसरे दिन वही हेडलाइन होता है तो एक तरीके से ये एक स्ट्रैटेजी हो गई है कि policy program and then media display of it कि ये तो एडवर्टाइजमेंट की एथिक्स है कि you do not any advertisement की चाहे वो प्रोडक्ट की हो, चाहे फ्रिज की हो, चाहे कॉलगेट टूथपेस्ट की, या सॉरी आई मीन टूथपेस्ट की हो, या आप अपने राइवल्स की बुराई नहीं करते हैं, बल्कि आप अपनी अपनी अच्छाइयाँ प्रोजेक्ट करते हैं।
हम्म।
तो जो बुराइयाँ अब आप देखी होंगी, लगातार तीन चार दिन से एक एड आता है जिसमें लाल टोपी पहने हुए एक नेता बैठे हुए होते हैं, उनको कभी पैसा दिया जा रहा है तो कभी वो कुछ कर रहे हैं, वो सबको मालूम है वो किसके अगेंस्ट डायरेक्शन है। So that that definitely the newspapers should have objected to.
आइए, जिस समय लोकतंत्र में इतने गहरे संकट हमें दिखाई दे रहे हैं, उसी समय लोकतंत्र को बचाने, जिंदा रखने, वाइब्रेंट रखने की ताकतें भी इतनी कड़कड़ाती सर्दी में अपना काम कर रही हैं। एक ऐसे ही जवाबदेही यात्रा चल रही है राजस्थान में। राजस्थान में 45 दिनों की जवाबदेही यात्रा 80 संगठन मिलाकर चला रहे हैं। वे राजस्थान सरकार से इस बात की गुहार लगा रहे हैं कि जो वादा उन्होंने चुनाव के समय किया था, उनके घोषणा पत्र में है कि वह जवाबदेही कानून लाएँगे, उसे वह जल्द से जल्द लागू करें। आखिर यह जवाबदेही क्या है और किससे है, इसे जानना समझना बेहद ज़रूरी है। आप भी सोच रहे होंगे कि ऐसे समय जब सरकार साधारण तौर पर संवाददाता सम्मेलन या प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करती, किसी सवाल का जवाब नहीं देती, तब सरकार से जवाबदेही क्या हम और आप मांग सकते हैं? कम से कम राजस्थान की धरती पर जिस तरह से भीड़ उमड़ रही है, जिस तरह से वह सरकार से जवाबदेही मांग रही है, उससे तो ऐसा लगता है कि लोकतंत्र में आस्था रखने वाले लोगों को लगता है कि उन्हें ही सरकार को जवाबदेह, अकाउंटेबल बनाना है। और इस यात्रा की खासियत ये है कि इसमें अलग-अलग मुद्दों पर लोग जुड़ रहे हैं, चाहे वो अपने पेंशन के लिए जुड़ रहे हों, चाहे वो अपने राशन के लिए जुड़ रहे हों, चाहे अपने मुआवजे के लिए जुड़ रहे हों, वे सब मानते हैं कि हमें राजस्थान की धरती ने बहुत अहम कानून दिए हैं। राजस्थान की धरती से ही सूचना के अधिकार का कानून मिला, वहाँ पे एक लंबा आंदोलन चला, उसके बाद राइट टू इंफॉर्मेशन हमारे पास आई। मनरेगा की भी ज़मीन वहीं से बहुत मजबूत हुई। और उसके बाद जिस तरह का यह पूरा क्रम चल रहा है कि जवाबदेही, हमें जवाब चाहिए, हमारी फाइल का क्या हुआ, हमारी पेंशन का क्या हुआ, निश्चित तौर पर ये दूसरी तरफ लोकतंत्र को, लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई को मोड़ेगी। इस पूरे की पूरे जो यात्रा चल रही है, इस पर हमने बात की शंकर से। शंकर जो MKSS के बहुत ही मजबूत स्तंभ हैं, वह भीलवाड़ा में हैं। भीलवाड़ा में सिलिकोसिस के जो मरीज रहे हैं, जो पीड़ित रहे हैं, जो विधवाएं रही हैं, वे सब जिलाधिकारी को घेर कर बैठी हुई थीं जब हम पहुंचे शंकर के पास। आइए देखते हैं शंकर किस तरह से इस पूरी यात्रा को हमारे साथ साझा करना चाहते हैं।
जवाब दो जवाब दो, कल नहीं जी आज दो।
जवाब दो जवाब दो, कल नहीं जी आज दो।
जवाब दो जवाब दो, कल नहीं जी आज दो।
जवाब दो जवाब दो, कल नहीं जी आज।
तो हम अपने दर्शकों को बता दें कि शंकर जी इस समय भीलवाड़ा से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। भीलवाड़ा में जवाबदेही यात्रा पहुंची है। आज पंद्रहवां दिन है जवाबदेही यात्रा का। दो चीजें आपसे हम जानना चाहते हैं शंकर जी, जवाबदेही यात्रा की जरूरत क्यों पड़ी राजस्थान में?
जवाबदेही यात्रा एक्चुअली क्या है कि लोगों की इतनी शिकायतें और उसका कोई समाधान नहीं है, और शिकायतें जो ऐसी हैं कि वो रोज रोज दफ्तरों में की जानी है, उनकी, उनका समाधान का रास्ता अगर रोज उन दफ्तरों में काम होता रहे तो लोगों की क्या शिकायत है? कोई ऐसी शिकायत नहीं है जिसमें कोई बहुत बड़ा इनको कोई झमेला करना पड़े। पेंशन रुक गई, पालनहार रुक गया, सिलिकोसिस के पैसे नहीं मिले, पटवारी म्यूटेशन नहीं खोल रहा है, नामांकन की नकल नहीं मिल रही है, नरेगा में आवेदन की रसीद नहीं मिल रही है। मतलब लोगों की यही ग्रीवेंस है। बैंक में जाओ तो वो आ, बताता ही नहीं है कि तुम्हारा पैसा आ, क्यों अटका हुआ है, कहाँ अटका हुआ है। तो सारे ऑफिसों में लोगों को चक्कर लगवाने का जो काम है वो कैसे रुक सकता है?
शंकर जी, एक चीज ये भी बताइएगा कि ये जो जवाबदेही यात्रा है इसमें आज पंद्रह दिन का सफर इसने तय कर लिया है, किस तरह का लोगों की प्रतिक्रिया क्या है, किस तरह से लोग आ रहे हैं और सरकार पर, राजस्थान सरकार पर कोई दबाव बन पा रहा है क्या?
सरकार की तो सरकार जाने, लेकिन हम लोगों की मानते हैं कि लोगों के बीच में हम जो जा रहे हैं, लोगों की, आ, की इच्छा, उनकी अपेक्षा लगातार यही है कि ऐसा अगर कानून बनता है तो बहुत जरूरी है ताकि हमारे अपने काम होंगे। ये जवाबदेही यात्रा भी लोगों के चंदे से चल रही है। हम हर चौराहे पर लोगों से झोली मांग के, झोली फैला के पैसा भी मांग रहे हैं। हमारी खाने की व्यवस्था जगह जगह लोगों के द्वारा ही की जा रही है। कहीं लोग मिलके कर रहे हैं, कहीं वो व्यक्ति विशेष भी कर रहा है, रुकने की खाने की व्यवस्था वो कर रहे हैं। तो पूरा जनता का काम है, जनता के माथे है और उसको लेके हम चल रहे हैं।
इस जवाबदेही यात्रा के लिए कोई नया गाना भी आपने रखा है क्या? अगर उसकी एक दो लाइनें आप हमारे साथ साझा करें।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
फाइलों पे फाइलों पे फाइलों का ढेर है।
ये फाइलों पे फाइलों पे फाइलों का ढेर है।
धूल खाए फैसले कैसा ये अंधेर है।
भूल खाए फैसले कैसा ये अंधेर है।
पूछती है फाइलें जवाब दो जवाब दो।
ये पूछती है फाइलें जवाब दो जवाब दो।
घिरे हैं हम सवाल से, हमें जवाब चाहिए। यह देश की जनता अगर सरकार से पूछे या पूछ रही है तो निश्चित तौर पर यह लोकतंत्र के लिए अच्छा संकेत है। इस अच्छे संकेत के साथ ही हम आपसे अपील करते हैं कि देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। NewsClick, खोज खबर। शुक्रिया।